नमस्कार दोस्तों and welcome back to your own channel. So दोस्तों, कल मैं आप लोगों के लिए वीडियो नहीं अपलोड कर पाया था क्योंकि मेरी थोड़ी तबीयत ठीक नहीं थी, बट मैं आज आप लोगों के साथ आ गया हूं और मैंने आप लोगों को Telegram Channel पे सपोर्ट कर दिया था और आज आप लोगों ने प्रॉफिट कमाया होगा डेफिनेटली। सो गाइस, आज मार्केट में क्या हुआ, सबसे पहली बात तो निफ्टी दस हज़ार के ऊपर बंद होने में कामयाब हो गया। गाइस, कामयाब हो चुका है निफ्टी दस हज़ार ऊपर बंद होने में, बट अब दस हज़ार लेवल एक इंपॉर्टेंट लेवल है और एक इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस था साइकोलॉजिकली भी। अब गाइस उसके ऊपर बंद हो चुका है, यानी कि आप लोग समझ रहे होंगे कि अब यहाँ पर रिवर्सल आ चुका है। हाँ गाइस, हम मान के चल सकते हैं कि रिवर्सल आ चुका है, बट अगर यहाँ से वो टेन थाउजेंड के नीचे निकलना शुरू कर देता है तो ये फॉल्स ब्रेकआउट कहलाया जाएगा। अब वो क्या होगा, निफ्टी bank nifty में आप लोगों को पूरा एक्सप्लेन करा जाएगा चार्ट्स के थ्रू। OPTION TRADING, एक ऑप्शन स्टॉक भी आपके साथ में लेकर आया हूं और गाइस थोड़ी बहुत क्वेरीज थी वो लोग भी आंसर करूंगा मैं। सबसे पहले गाइस, अगर अभी तक आप लोगों ने हमारे Telegram Channel को ज्वाइन नहीं करा तो आप जाके ज्वाइन कर सकते हैं। Telegram Channel का नाम है गाइस फर्स्ट इन्वेस्टमेंट और यहाँ पर आपको डिस्क्रिप्शन पे भी लिंक प्रोवाइड हो जाएगा, जाके ज्वाइन हो सकते हैं। हमारी फ़ोटो भी आप लोगों को दिखा देंगे कौन सी फ़ोटो लगी हुई है, कितने मेंबर्स ज्वाइन है। यहीं पर ही आप लोगों को लाइव सपोर्ट मिलता है Telegram Channel पे। अगर आप लोग हमारे कॉल्स देखते हैं, मैं आप लोगों को पांच कॉल देता हूं, अगर उसमें से भी आप लोगों को ट्रेड करने में दिक्कत होती है तो आप हमारे Telegram Channel पर ज्वाइन होंगे तो आप लोगों को गाइस वहां पर लाइव सपोर्ट दिया जाएगा और वहां पर भी आप लोगों को intraday में कॉल्स प्रोवाइड होंगी। गाइस अगर अभी तक हमारे आपने इंस्टाग्राम को ज्वाइन नहीं करा तो वहां पर आप जाके ज्वाइन हो सकते हैं। हमारे इंस्टाग्राम पे हम मुझे फॉलो कर सकते हैं, फर्स्ट अंडरस्कोर इन्वेस्टमेंट, ये यहाँ पर आप देख रहे हैं, ज्वाइन हो सकते हैं। अभी तक हम लोग यहाँ पर टीचिंग कंसेप्ट स्टार्ट कर रहे हैं। अभी तक हम लोगों ने जो पहला टॉपिक खत्म कर दिया वो है फ्लैग पैटर्न, और बहुत अच्छी चीज़ें आप लोगों को बताई हैं फ्लैग पैटर्न के बारे में। और हमने कल से ही हेड एंड शोल्डर पैटर्न के बारे में सीखना शुरू करा है, तो आप लोग ज्वाइन हो सकते हैं हमारे इंस्टाग्राम पे, यहाँ पर भी आप लोगों को अच्छा सपोर्ट मिलेगा। गाइस सबसे पहले STOCKS की तरफ बढ़ने से पहले मैं आप लोगों को अपना Telegram Channel दिखाना चाहूँगा, क्योंकि मेरे पास बहुत से मैसेजेस आ रहे थे और मेरे पास कमेंट सेक्शन में बहुत ज़्यादा आ रहे थे कि सर आप अपना एक बार हमें Telegram Channel पे दिखाइए कि क्या फ़ोटो लगी है, कैसे कॉल्स देते हो, और आप हमारे एक बार व्हाट्सएप पे भी दिखाइए कि जो आप अपने पेड क्लाइंट्स को क्या कॉल्स देते हो, तभी हम आप लोगों को ज्वाइन करने के बारे में सोचेंगे। तो एक बार मैं आप लोगों के साथ चले जाता हूँ अपने Telegram Channel पे। यहाँ पर मैं आपके साथ Telegram Channel पे आ चुका हूँ। यहाँ पर मैं आप लोगों को दिखा देता हूँ, ये देखिए इस तरीके की हमारी फ़ोटो लगी हुई होगी फर्स्ट इन्वेस्टमेंट की, आप जाके ज्वाइन हो सकते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं नीचे कि कितने मेंबर ज्वाइंस हैं। यहाँ पर आप देखिएगा अराउंड सिक्स थाउजेंड मेंबर्स ज्वाइन हो चुके हैं और वो लोग फ़ायदा उठा रहे हैं। आज हमने अपने क्लाइंट्स को क्या प्रोवाइड कराया है यहाँ पर आप देख सकते हैं।
ये देखिएगा, आज हमने अपने क्लाइंट्स को जो प्रोवाइड कराया है, ग्रासिम प्रोवाइड कराया था 606 पे, 609, 613 का टारगेट था जो कि अचीव हो गया था, फर्स्ट टारगेट अचीव हो गया था। हम गाइस अपने क्लाइंट्स को भी और उन लोगों को भी बोला हुआ है कि ये जो आपको दो टारगेट दिए जाते हैं, ये दो टारगेट इन द सेंस ये एक रेंज है, आपको इस दो टारगेट के बीच में एग्जिट कर जाना है, आपको पूरे टारगेट सेकंड टारगेट तक के लिए वेट नहीं करना है। एस टी बी टी कॉल दिया था आप लोगों को मैंने दो बज के चालीस मिनट पे और बोला था कि थर्ड इलेवन थर्टी नाइन पे आप लोग शॉर्ट करके चलना है BALKRISH INDUSTRIES को, और वहाँ से ये 1125 तक तो आराम से आ गया था। और यहाँ पर हमारा पहला टारगेट यानी कि बेसिकली एस टी बी टी का टारगेट भी अचीव हो गया था। उसके बाद आप यहाँ देख सकते हैं कि मैंने bank nifty की 20,800 की 180 की 180 पे पुट बाय करने की सलाह दी थी और यहाँ पर इन्हें 220 का टारगेट दिया था और 260 का दिया था जो कि अचीव हो चुका है। ठीक है गाइस, अब यहाँ पर मैं आप लोगों को कुछ व्हाट्सएप की कॉल्स दिखा देता हूँ। यहाँ पर आप देख सकते हैं, ये तो अलग ओपन है, हाँ मैं आप लोगों को इसी में दिखा देता हूँ। ये एक सेकंड वेट करिए। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि गाइस मैंने कुछ स्क्रीनशॉट यहाँ पर शेयर करे हुए हैं। आप यहाँ देख सकते हैं मदरसन सुमी का मैंने स्क्रीनशॉट शेयर करा हुआ है, जिसने अराउंड मुझे 13% का रिटर्न दिया है, मेरे, मेरे को नहीं, बेसिकली मेरे क्लाइंट्स को, क्योंकि मैं अभी ट्रेड करना अभी मैंने बंद कर दिया है, कुछ मेरे रीजंस थे। यहाँ पर आप देख सकते हैं 92 पे दिया था, 105 का टारगेट था जो कि अचीव हो गया, 13% का रिटर्न था जो कि हम लेके एग्जिट कर रहे हैं। वोल्टास 518 पे हमने सलाह दी थी, ये हमने इन लोगों को नहीं दी थी, हमारे जो प्रीवियस क्लाइंट्स थे उन लोगों को दी थी, उन लोगों ने हमें स्क्रीनशॉट भेजा है 10% का रिटर्न। और बाटा इंडिया 1284 पे बाय करने की सलाह दी थी, 1448। ये गाइस कॉल्स हमने आप लोगों को एक हफ्ता पहले अपने यूट्यूब पे भी प्रोवाइड कराई थी और बोला था कि बाय करो, बाय करो, बाय करो, intraday नहीं है, स्विंग trading भी है गाइस। अगर आप लोगों ने ध्यान दिया होता तो आप इन सारी चीज़ों में निकलते। ठीक है गाइस, यहाँ पर हमने कुछ और भी कॉल्स दी थी अपने पेड क्लाइंट्स में से, जो कि सिक्स्थ मंथ की 6 महीने की जिन लोगों ने सर्विस ले रखी थी उनको प्रोवाइड कराई थी। यहाँ पर मैं आपको दिखा देता हूँ, ये देखिएगा, एक सेकेंड, ये हमने ट्वेंटी फर्स्ट को दी थी, यहाँ पर है, ये देख सकते हैं हमने ये दो स्विंग ट्रेड्स यहाँ पर आप लोगों को प्रोवाइड कराई थी। जो भी हमारे हैं उन लोगों ने अभी तक स्क्रीनशॉट नहीं भेजा, मैं आपको दिखा देता हूँ। हमने जेलेट इंडिया बाय करने की सलाह दी थी, हमने जेलेट इंडिया यहाँ पर बाय करने की सलाह दी थी 4720 पे, और हमारा जो टारगेट था गाइस वो टारगेट था 5000 से लेके 5100 तक का, जो कि आज हमारा टारगेट अचीव हो गया। हमने जिलेट इंडस्ट्रीज पे, जिलेट इंडिया पे हमने अपना प्रॉफिट को बुक कर लिया है। कितना प्रॉफिट मिला, अगर हमने एक शेयर भी बाय करा होता 300 पॉइंट्स से लेके 400 पॉइंट्स तक का हमें प्रॉफिट यहाँ पर मिल चुका है।
दूसरा हमने हेवल्स बाय करने की सलाह दी थी, यहाँ पर आप देख सकते हैं स्विंग ट्रेड वन है, स्विंग ट्रेड टू है, स्विंग ट्रेड थ्री है। हेवल्स हमने अपने क्लाइंट्स को बाय करने की सलाह दी थी, यहाँ पर आप देख सकते हैं सिक्स मंथ सर्विस है। ट्वेंटी फर्स्ट ऑफ मे को बोला था बाय करने की सलाह और डेढ़ हफ्ते तक का हमारा व्यू था। हमने आपको दिया था हेवल्स बाय करने की सलाह फोर सेवेंटी पे फाइव फिफ्टी का टारगेट था जो कि अचीव हो गया है और हमने मिनिमम बोला था हंड्रेड क्वांटिटीज बाय करनी है जिसमें हमें आठ हज़ार का फ़ायदा हो गया है। हमने जी एन एफ सी दे रखा था वन थर्टी फाइव पे वन फोर्टी फाइव से लेके वन फिफ्टी तक का टारगेट था जो कि अचीव हो गया। आप जाके चार्ट्स पे एनालाइज कर सकते हैं और यहाँ पर हमने उन्हें लोगों को प्रॉफिट बुकिंग करवा दी है। ठीक है गाइस, ये हमारा एक और नया है जहाँ पर अभी न्यू मेंबर ज्वाइन है। यहाँ पर मैं आप लोगों को दिखा देता हूँ हमने आज कौन सी कौन सी कॉल्स प्रोवाइड कराई हैं। सारे गाइस हम सारी कॉल्स हमने Telegram Channel पे प्रोवाइड नहीं करवाते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं जैसे कि मैंने SBILIFE बाय करवाने की सलाह दी थी, यहाँ पर आप देख सकते हैं SBILIFE मैंने अपने क्लाइंट्स को सेवन नाइन्टी थ्री पे बाय करने की सलाह दी और हमारा एट ज़ीरो थ्री का टारगेट था जो कि अचीव हो गया। उसके बाद हमने H D F C life बोला था, वो वहाँ पर नहीं आ पाया तो कोई भी ट्रेड इनिशिएट नहीं हुआ। हमने ग्रासिम यहाँ पर सिक्स ज़ीरो थ्री पे दिया था, सिक्स ज़ीरो नाइन का टारगेट था जो कि अचीव हो गया। हमने अपने Telegram Channel पे ये सिक्स ज़ीरो थ्री पे नहीं सिक्स ज़ीरो सिक्स पे बाय करने की सलाह दी थी, कोई बात नहीं। यहाँ पर आप देख सकते हैं, मैं और नीचे अगर यहाँ पर लेकर जाता हूँ आपको तो हमने और कौन सी कौन सी कॉल्स प्रोवाइड कराई। यहाँ आप देख सकते हैं bank nifty को मैंने ट्वेंटी थाउजेंड सिक्स हंड्रेड की पुट को सेल करवाया था वन वन फाइव पे। अब गाइस यहाँ पर हमने आज मार्केट ऊपर गई नीचे आई, हमने दोनों में फ़ायदा करवाया। यहाँ पर मैंने एक सेकेंड, हाँ, यहाँ पर मैंने बीस हज़ार छः सौ की पुट को सेल करवाया था एक सौ पंद्रह पे, तीस रुपये का टारगेट था, थर्टी नाइन पे हम एग्जिट कर गए थे। स्क्रीनशॉट्स मैं टेलीग्राम पे डाल दूंगा और इसका भी टारगेट अचीव हो गया था, ये बुलिश मूवमेंट था। उसके बाद हमने अप, अपने टेलीग्राम पे जो कॉल प्रोवाइड कराई थी यहाँ पर आप देख सकते हैं वही B T S T call यहाँ पर भी हमने लोगों ने प्रोवाइड करा दिया। एक हमने BALKRISH INDUSTRIES की ग्यारह सौ रुपये की पुट भी बाय करवाई है जो कि थर्टी फाइव रुपीज़ में कराई थी, फोर्टी का टारगेट था। पहला टारगेट तो हमारा अचीव हो गया था और अभी भी हम लोग होल्ड करके बैठे हुए हैं जिसका लॉट साइज आठ सौ का, जिसमें से चार हज़ार रुपये हमें आराम से मिल चुके हैं। ये सारी चीज़ें हमने आप लोगों को प्रोवाइड कराई हुई हैं, आप यहाँ देख सकते हैं। ये सारी चीज़ें जो मैंने प्रोवाइड कराई हैं, ये सारी चीज़ें मैंने जो प्रोवाइड कराई हैं, ये सिर्फ आप लोगों को मैंने टेलीग्राम और यूट्यूब के थ्रू प्रोवाइड करा दिया था। अब गाइज यहाँ पर आप देखिएगा कि हम STOCKS की तरफ बढ़ते हैं। पहला स्टॉक जो है गाइज वो है SBILIFE, बाय कर सकते हैं for a target of four eight one four eight two five तक के टारगेट्स हम लोग एक्सपेक्ट कर सकते हैं। बाय करना है एट जीरो फोर के ऊपर। सेकंड टारगेट जो सेकंड कॉल है पर्टिकुलरली BALKRISH INDUSTRIES दोबारा शॉर्ट पे है, वन वन टू फाइव के नीचे शॉर्ट करना है, one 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 eight one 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 तक के टारगेट्स हम एक्सपेक्ट कर सकते हैं।
TORRENT PHARMA short करने की सलाह है, two zero two three zero four के नीचे शॉर्ट करना है, टू टू नाइन टू तक के targets, two two nine eight one तक के टारगेट्स हम एक्सपेक्ट कर सकते हैं। UBL आपको शॉर्ट करके चलना है, नाइन डबल थ्री के नीचे शॉर्ट करना है, nine twenty seven, nine twenty one तक के टारगेट्स हम एक्सपेक्ट कर सकते हैं। लास्ट स्टॉक है गाइस BIOCON, शॉर्ट करने की सलाह दी जाएगी, थ्री एट्टी वन के नीचे शॉर्ट करना है, टारगेट थ्री सेवेंटी एट, थ्री सेवेंटी थ्री तक के होंगे। NIFTY BANK NIFTY पे बढ़ते हैं तो bank NIFTY NIFTY अब दोनों वीक हैं। कैसे वीक है? शॉर्ट टर्म पे वीक है, लॉन्ग टर्म पे बाय है। मैं आप लोगों को चार्ट्स पे और Telegram Channel पे सुबह अपडेट करूंगा, यहाँ पर आप इन दोनों को अभी ध्यान मत दीजिएगा। एक ऑप्शन ट्रेड जो मैं आप लोगों के लिए लेकर आया हूँ वो ऑप्शन आप ट्रेड देख सकते हैं। यहाँ पर आप लोगों को BALKRISH INDUSTRIES की पुट को बाय करके चलना है, ग्यारह सौ रुपये की पुट को बाय करके चलना है। हमने अपने क्लाइंट्स को तो बाय करवा रखा है थर्टी फाइव रुपीज़ पे और अभी ट्रेड कर रहा है थर्टी एट पॉइंट एट पे, तो भी आप लोग बाय करके चल सकते हैं इस पर्टिकुलर स्टॉक को। मेरे जो टारगेट निकल के आ रहे हैं फोर्टी सेवन फिफ्टी थ्री और stop loss आपको थर्टी थ्री का मेंटेन करके रखना पड़ेगा। ठीक है गाइस, अब हम लोग बढ़ते हैं अपने, अ, उसकी तरफ और देखते हैं कि कौन से, एक सेकेंड या सो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि अब हमें कौन से उस पर ट्रेड करना है। ठीक है, तो सबसे पहले हम लोग बढ़ते हैं bank NIFTY की तरफ कि bank NIFTY पे मैंने क्या करा था और लोगों को आज अपने क्लाइंट्स को ऊपर पे भी फायदा करवाया और नीचे भी। सबसे पहले चीज़ आपको एक चीज़ में ध्यान देना है, वो क्या है वो आप ये देखिए, सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ होगी गाइज ये, ये देख रहे हैं, इतनी सी चीज़ देखिएगा। अब इसने इसमें क्या करा यहाँ पर मैं आपको दिखाता हूँ, बहुत इंपॉर्टेंट कंसेप्ट है, ध्यान से सुनिएगा। मार्केट नीचे आई, नीचे आने के बाद एक रेंज बना गई है, ये देख रहे हैं ब्लू कलर का रेंज है, और इसमें हमने देखा था, मैं आप लोगों को एक सेकेंड या इसमें इस रेंज में जब ये रेंज है, अपर साइड की रेंज देख रहे हैं, इस रेंज में ये वाली कैंडल ने एक ब्रेकआउट दिया था। ठीक है, अगले दिन हमने देखा था उसी चैनल के अंदर आ गया था, तो यानी कि ये एक फॉल्स ब्रेकआउट था। ठीक है, आज भी वही हुआ, गैप अप ओपनिंग हुई और उसके बाद हमने देखा ऊपर गया पर क्लोजिंग इसने नीचे दे दी है, तो यानी कि आज का दिन भी शायद हो सकता है कि एक फॉल्स ब्रेकआउट हो जाए। ठीक है, अगर ये इक्कीस हजार के ऊपर अगर ये bank NIFTY टिक जाता है दो दिन, तो मैं अपनी बाय पोजीशन को इनिशिएट कर दूंगा और मेरे लिए जो बुलिश टारगेट्स होंगे वो बहुत ज़्यादा होंगे, मैं बाईस हज़ार तक का भी लेवल एक्सपेक्ट करके चल सकता हूँ। ठीक है गाइस, अब क्या करके चलना है वो मैं आप लोगों को बताता हूँ। अब हमने आज कैसे ट्रेड्स लिया और आप लोगों को कैसे ट्रेड लेना है, उसके लिए गाइस मैं एक मिनट के चार्ट पे जाऊंगा। ठीक है, एक मिनट के चार्ट पे आया, यहाँ पर आप देख सकते हैं। ठीक है, अब आप देख रहे होंगे यहाँ पर मैं आपको और थोड़ा सा जूम करके दिखाता हूँ।
ये देखिएगा, अब आपको एक बात यहाँ पर ध्यान से देखनी है, मैं थोड़ा और जूम कर देता हूँ, हाँ यहाँ पर आपको थोड़ी और क्लैरिटी मिल जाए। ये देखिए यहाँ क्या हुआ, यहाँ पर क्लोजिंग हुई थी कल और गैप अप ओपनिंग हुई एग्जैक्ट इस लेवल पे। हमने एग्जैक्ट वो रेंज के ऊपर एक ओपनिंग देखी। अब यहाँ पर हमने ओपनिंग देख लिया, कोई बात नहीं, ठीक है। वो ये एक मिनट की कैंडल्स हैं, यानी कि पाँच मिनट के अंदर उसने अपना हाई बना दिया ये वाला लेवल। अब ये वाला जो लेवल है और ये वाला जो लेवल है, ये बॉटम आ रहा है ट्वेंटी थाउजेंड नाइन एटी का लेवल, ठीक है गाइस। और जो ये लेवल आ रहा है twenty one thousand three hundred का लेवल। अब इतनी बात आपने देख ली, यहाँ तक आ गया। अब ये दोबारा नीचे आया, यहाँ पर इसने एग्जैक्ट अपना सपोर्ट ले लिया। यहाँ पर आप देख रहे हैं, यहाँ पर इसने अपना सपोर्ट लिया। जब यहाँ से इसने बाउंस करा, अब मेरे को पता चल गया कि ये एक रेंज के अंदर काम कर रहा है, ठीक है। ये एक रेंज के अंदर है, यानी कि ये रेंज के अंदर ये bank nifty अभी काम करेगा, ठीक है। अब मैंने यहाँ पर क्या करा, मैंने उन लोगों को कॉल्स बाय नहीं करवाई, मैंने क्या करा, मैंने उन लोगों को बीस हज़ार छः सौ की पुट को सेल करवा दिया। अब बीस हज़ार छः सौ कहाँ बैठ रहा है, वो इस लेवल पे बैठ रहा है। बीस हज़ार छः सौ पुट सेल करवाने का मतलब है, यानी कि जो एक्सपायरी हो सकती है वो हो सकती है बीस हज़ार छः सौ के ऊपर ऊपर, और अगर बीस हज़ार छः सौ के ऊपर होगा तो प्रीमियम नीचे आएगा और प्रीमियम का मुझे फ़ायदा मिलेगा। तो इस लेवल पे मैंने अपने क्लाइंट्स को बोला कि एक हज़ार पंद्रह पे चल रहा है पुट, शॉर्ट करके चल लो और तीस रुपये का टारगेट होगा जो कि मिल जाएगा। इस लेवल पे आया तो इस लेवल यहाँ पर देखिए, इस लेवल पे आया, इस लेवल पे उसका आ गया वो गिर के थर्टी नाइन और थर्टी नाइन पे हमने उसे एग्जिट करवा दिया, ठीक है गाइस। अब क्या था, अब मुझे यहाँ पर देखने को मिला कि यहाँ पर एक ब्रेकआउट हो गया। ये देख रहे हैं, ये सिमेट्रिकल ट्रायंगुलर पैटर्न था, यहाँ पर ब्रेकआउट हो गया। यहाँ पर फिर मैंने अपने खुद की एक कॉल ऑप्शन बाय करी थी, जो कि एक मुझे रिस्की ट्रेड लग रहा था, पर मैंने बाय कर ली थी, यहाँ पर मैं एग्जिट कर गया था। अब मैंने क्या देखा, अब आप यहाँ पर देखिएगा शार्प फॉल देखिएगा। ये रेड लाइन का मतलब आप समझ गए, ये रेड लाइन क्या इंडिकेट कर रही है, ये रेड लाइन ने बताई थी जहां पर ओपनिंग हुई थी, ठीक है, ये बहुत इंपॉर्टेंट लाइन थी। अब आपने देखा यहाँ से एक स्ट्रॉन्ग मूवमेंट आई, गिरावट, एक रेंज बनाई, दोबारा गिरावट आई, एक रेंज बनाई, और उसके बाद जैसे ही इसने इस रेड लाइन को ब्रेक करा, ये रेड लाइन देख रहे हैं जो कि बीस हज़ार नौ सौ सत्तर का लेवल है। मैंने अपने क्लाइंट्स को बोला और अपने Telegram Channel पे भी अपडेट करा कि बीस हज़ार आठ सौ की पुट को बाय करके चल लो और उसका टारगेट देखो नीचे आया, टारगेट अचीव हो गया। ये सारी चीज़ें आप लोगों को ध्यान में रखनी पड़ेगी, आप दोनों साइड में पैसा कमा के चल पड़ेंगे। अब क्या हो सकता है, अब आप देखिएगा यहाँ पे कि इसने इस लाइन को तो ब्रेक कर दिया, यहाँ पर आप देखिएगा ये देखिए इस लाइन को ब्रेक कर चुका है, यहाँ पे ये जो एक रेंज थी इस लाइन रेंज को ब्रेक कर चुका है। अब ये इस रेंज के नीचे तोड़ चुका है। अब ये जो 21,000 का लेवल है, 21,000 का लेवल एक स्ट्रॉन्ग हर्डल बन चुका है। अगर अब 21,000 के ऊपर जाना शुरू करेगा तो मैक्स टू मैक्स एक सेल ऑफ आ सकता है 21,200 पे दोबारा। बट अगर नीचे जाना शुरू करेगा तो ये जो गैप देख रहे हैं ना, ये जो इतना बड़ा गैप आया है, इस गैप को फिल करेगा जो कि 20,600 का है। तो अभी भी आप लोग एक पुट को बाय करके चल सकते हैं, या फिर मैं आप लोगों को सलाह नहीं दूंगा। हम लोग क्या करते हैं एक्सपायरी वाले टाइम पे, मैंने अपने क्लाइंट्स को एक्सपायरी वाले टाइम पे, जब वीकली एक्सपायरी होती है उससे एक दिन पहले और एक्सपायरी वाले टाइम पे हम लोग पुट्स बाय या कॉल बाय करने में ज़्यादा उसमें विश्वास नहीं करते, हम लोग सेल करने में विश्वास करते हैं। तो आप लोग Telegram Channel पर ज्वाइन हो सकते हैं, वहाँ पर अगर हमें कोई अपॉर्चुनिटी दिखती है तो आपके साथ शेयर करेंगे। बट सबसे पहले तो हम लोग अपने क्लाइंट्स के साथ शेयर करते हैं, यूट्यूब पे हम लोग ऑलरेडी अपलोड कर चुके हैं। ठीक है गाइस, तो इसका पॉइंट ऑफ व्यू आप लोगों को मिल गया होगा। अगर हम SBILIFE पे बढ़ते हैं, SBILIFE भी मैं आप लोग मेरे यूट्यूब पे जाइए गाइस, मैं आप लोगों को SBILIFE भी कितनी बार बोल चुका हूँ, 770 से बोल रहा हूँ, आप लोग बाय करके चलिए, और अगर आप लोग बाय करके चले होंगे तब आपको फायदा मिला होगा। यहाँ पर देखिए एक सेकेंड, ये देखिए गाइस ये लेवल है। अब आपको यहाँ पर क्या दिख रहा है, एक सेकंड मैं इसे भी हटा देता हूँ, इसका भी कोई यूज नहीं है। हाँ, अब यहाँ पर आपको क्या दिख रहा है, SBILIFE मैंने बाय की सलाह क्यों दी, इस लेवल पे ये जो कैंडल देख रहे हैं ना 770 की, जाके मेरा यूट्यूब भी देख सकते हैं, आपको शो कर जाएगा। SBILIFE मैंने शायद 1 तारीख को या फिर 2 तारीख को, मुझे नहीं पता कौन सी तारीख को मैंने बोला था कि 770 पे SBILIFE को बाय करना है। ये जो लाल कलर की लाइन देख रहे हैं ना, ये वाला टारगेट होगा 790 का। बट अगर ये 790 को तोड़ देता है तो भी बाय बनेगा SBILIFE। आज, आज हमने अपने क्लाइंट्स को भी बाय करने की सलाह दी थी, उन लोगों ने फायदा कमा लिया। अभी भी इस लाइन के ऊपर क्लोजिंग है, बाय है, एक हेड एंड शोल्डर पैटर्न, ये कप एंड हैंडल पैटर्न है, ये कप एंड हैंडल पैटर्न का ब्रेकआउट दे चुका है, सस्टेन कर रहा है उसके ऊपर। अगर यहाँ से ऊपर निकलना चाहता है तो 880 तक के लेवल्स भी हम एक्सपेक्ट कर सकते हैं, तो पेशेंस रखिए, ये आपको फायदा देकर जाएगा। ठीक है गाइस, अगर हम नेक्स्ट स्टॉक की तरफ बढ़ते हैं तो नेक्स्ट स्टॉक कौन सा था, मैं सारे नहीं बताऊंगा, थोड़े बहुत बता देता हूँ, और जो भी पैटर्न ये फोटो की, इसकी फोटो मैं आप लोगों के साथ शेयर कर दूंगा Telegram Channel पे। अगर हम बढ़ते हैं अपने TORRENT PHARMA की तरफ, तो TORRENT PHARMA पे आप देख सकते हैं कि किस तरीके से यहाँ पर ये पैटर्न है। ये ऊपर गया, ऊपर जाने के बाद गाइज ये एक पीनट पैटर्न बना रहा है। पीनट पैटर्न बनाने के बाद उसने यहाँ पर ब्रेकआउट दे दिया, ये वाली कैंडल पे नीचे आया, ऊपर गया, और आज हमने एक दोबारा सेल ऑफ देखी। यहाँ पर आप देख सकते हैं ये वाली कैंडल ने ब्रेक करा, नीचे आया, दोबारा ऊपर गया। ये वाली लाइन जो थी, लाइन सपोर्ट की लाइन थी, अब ये वाली लाइन क्या बन गई है, रेजिस्टेंस की लाइन, और दोबारा नीचे आ गई। अब इस लेवल को ब्रेक करता है तो गाइस नेक्स्ट सपोर्ट इसका ये वाला लेवल है, ठीक है, तो लेवल्स आप लोगों को प्रोवाइड करा दिए गए हैं, आप जाके देख सकते हैं। और अगर कौन सा एक और स्टॉक मैं आप लोगों को बता देता हूँ, अगला कौन सा स्टॉक है, चलो आप लोगों को BIOCON बता देता हूँ। BIOCON देखिएगा कि BIOCON क्या बता रहा है। BIOCON में आप देखिएगा, यहाँ पर आप देखिएगा ये एक रेंज थी, ये इतनी देर से हम देख रहे थे कंसोलिडेट करता था, इस रेंज के ऊपर निकला था जो कि 365 का लेवल था। ये 365 के लेवल पे एक बार हमने अपने क्लाइंट यहाँ पर यूट्यूब पे भी बोला था, आप जाके देखिएगा कि बाय करके चल सकते हैं, 380 का टारगेट होगा जो कि 127% रिट्रेसमेंट लेवल है। कोई बात नहीं, ठीक है। अब ये गया एग्जैक्ट किस लेवल पे, यहाँ पर ये जो आप लेवल्स देख रहे हैं ना, ये देखिएगा one six, one point one six eight पे गया है इस लेवल पे और दोबारा नीचे आ गया। अब ये जो पैटर्न बनाया है, इस पैटर्न को क्या कहते हैं, इस पैटर्न को कहते हैं गाइस बियरिश बटरफ्लाई पैटर्न। ये जाके आप सर्च कर सकते हैं या फिर हम कोर्स जो बना रहे हैं उस पर भी आप लोगों को बताएंगे। ये पैटर्न है, इसका जो टारगेट आ रहा है वो टारगेट आ रहा है 365 का, जो कि यही लेवल है। या फिर रीटेस्ट के लिए भी हम कह सकते हैं, या फिर हम कह सकते हैं बियरिश पैटर्न है जो कि लेवल आ रहा है। तो ये भी क्लियरली शॉर्ट है। एक मैं आप लोगों को आखिरी बता देता हूँ BALKRISH INDUSTRIES, क्योंकि वो हमने आप लोगों को एक पुट ऑप्शन भी बाय करने की सलाह दे रखी है और यहाँ पर हमने सेल भी दिया था। क्यों दिया था उसके पीछे रीजन है, ये देखिएगा, ये हमने अपने क्लाइंट्स को दिया था। ये देखिएगा ये पैटर्न जो बनाया है, इस पैटर्न को हम कहते हैं गाइस बियरिश बैट पैटर्न। ये पैटर्न है एग्जैक्ट इस लेवल से, ये देख रहे हैं 786% रिट्रेसमेंट से यहाँ पर एक सेल ऑफ आया, हमने देखा था। यहाँ पर हमने अपने क्लाइंट्स को यहाँ पर शॉर्ट करने की सलाह दी थी, टारगेट्स मिल चुके हैं और अभी भी इसके जो हैं टारगेट्स बहुत नीचे हैं, जो कि अराउंड आ रहा है 11, पहला टारगेट है 1100 और दूसरा टारगेट है 1060, जो मुझे लगता है कि अगर मार्केट 2-3 दिन नेगेटिव रहती है या रेंज में भी रहती है तो ये आपको टारगेट दिखा देगा और हमारी जो पुट ऑप्शन है आपको बहुत ज़्यादा फायदा कमा के देकर जाएगी। सो इन पैटर्न्स के ऊपर ही हम आइडेंटिफाई करते हैं, कोई ज़्यादा मेहनत नहीं करनी पड़ती है, कोई इंडिकेटर नहीं लगाने पड़ते हैं, ये सारी इन्फॉर्मेशन आपको प्रोवाइड हो जाएगी हमारे यूट्यूब के थ्रू और हमारे टेलीग्राम के थ्रू, आप जाके देख सकते हैं। सारी कॉल्स, सारी चीज़ें आप लोगों को टेलीग्राम पे प्रोवाइड नहीं होती हैं, थोड़ी बहुत हम लोग आप लोगों को प्रोवाइड कराते हैं। तो अगर ये वीडियो पसंद आई होगी तो वीडियो को लाइक करिए गाइज। अगर आप फ़ायदा कमा चुके हैं हमारे आज के टेलीग्राम कॉल से तो मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। और अगर जो आप लोग पेड सर्विस में हैं और अगर आप लोग तब भी ये वीडियोस देख रहे हैं तो भी मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। वीडियो लाइक का एम करते हैं गाइस, थाउजेंड लाइक्स, थाउजेंड लाइक्स आते हैं तो मुझे मोटिवेशन मिलेगा और मैं अगली वीडियो पे गाइस आप लोगों के लिए दो OPTION TRADING strategy लेकर आने वाला हूं जो आपको सबसे बढ़िया फायदा कमा के दे सकती है फ्राइडे के दिन पे। सो गाइस आप लोग इस वीडियो को लाइक करते रहिए, मुझे मोटिवेशन देते रहिए। मैं shivansh bhasin मिलता हूं आपसे अगली वीडियो पे, साइनिंग ऑफ।